दहेज का लालच पार्ट टू। देवेश को जब पता चला कि उसकी बहन के ससुराल वाले उसे परेशान करते हैं तो उसे बहुत गुस्सा आया और इस बात का बदला देवेश और रुक्मिणी रूपाली से लेना चाहते हैं। रुक्मिणी देवेश से कहती है कि उसकी बहन सीमा प्रेग्नेंट है और उसके साथ वहां पर अच्छा व्यवहार नहीं हो रहा है। इस वजह से उसे रूपाली से भी इस बारे में बात करनी चाहिए और अपने होने वाले बच्चे के बारे में सोचना चाहिए। अपनी माँ की बात सुनते ही देवेश समझ गया कि रुक्मिणी क्या कहना चाहती थी। वो अपने कमरे में गया। रूपाली, मुझे लगता है अब हमें भी अपने बच्चे के बारे में कुछ सोचना चाहिए। लेकिन देवेश, मैं इतनी जल्दी बच्चा नहीं चाहती। हमें कुछ दिन रुक जाना चाहिए। देखो रूपाली, सब कुछ इतना अच्छा है। अब अगर हम अपने बच्चे के बारे में सोचेंगे तो हमारे घर में खुशियाँ आ जाएंगी ना। नहीं, कुछ दिन और रुक जाते हैं। लेकिन तभी वहां पर रुक्मिणी आ जाती है। अरे अगर मेरा बेटा कह रहा है तो उसकी बात मान क्यों नहीं लेती? बहू उधर देख, मेरी बेटी ने तेरे मायके में जाते ही रौनक ला दी, माँ बनने वाली है वो। अरे वाह मम्मी जी, ये तो बहुत अच्छी बात है। मेरे मम्मी पापा दादा दादी बन जाएंगे। वो तो कब से इस वक्त का इंतजार कर रहे थे। तुम्हें सिर्फ अपने मम्मी पापा की चिंता है, सास ससुर के बारे में कभी कुछ नहीं सोचना है ना? अरे हम भी तो अपने होने वाले पोते पोते का मुंह देखने के लिए तरस रहे हैं। तुम्हें भी इस बारे में सोचना चाहिए। ठीक है मम्मी जी, अगर ऐसी बात है तो मैं आपकी बात मान लेती हूँ। और इस तरह से रूपाली बच्चे के लिए तैयार हो जाती है। कुछ ही दिनों के बाद रूपाली की प्रेगनेंसी की खबर आती है, लेकिन प्रेगनेंसी की शुरुआत में ही रूपाली की तबीयत थोड़ी खराब हो जाती है। इस वजह से उसका भाई दीपक उसे मायके लेने के लिए वहां पर आता है। दीपक बेटा, अचानक कैसे आना हुआ?
वो क्या है ना आंटी, रूपाली की तबीयत ठीक नहीं है, तो मम्मी ने कहा था कुछ दिन वो अपने मायके रह ले तो वहाँ पर उसकी अच्छे से देखभाल हो जाएगी।
लेकिन यहाँ पर उसे क्या प्रॉब्लम है? हम उसका अच्छे से ख्याल रखते हैं।
वो बात नहीं है, लेकिन ऐसे वक्त में लड़कियां अपने मायके में ज़्यादा ठीक रहती हैं। वहाँ पर सब लोग इसका ध्यान रखेंगे ना, सीमा भी है वहाँ पर।
लेकिन दीपक बेटा, सीमा तो खुद पेट से है, वो इसका ख्याल कैसे रखेगी?
अरे मम्मी जी, उसकी प्रेगनेंसी का तीसरा महीना चल रहा है, वो अब ठीक है, उसे कोई परेशानी नहीं है।
अगर तुम्हारी बहन को मायके में रहने का अधिकार है तो मेरी बेटी को भी है। अगर रूपाली मायके जाएगी तो सीमा भी अपने मायके आएगी। और इसी बात पर दीपा और रुक्मिणी की भी फोन पर आपस में बहस हो जाती है। दोनों ही अपनी अपनी बहू को मायके भेजने के लिए तैयार नहीं होती और आखिर में यही फैसला होता है कि रूपाली अपने ससुराल में रहेगी और सीमा अपने ससुराल में। देखते ही देखते वक्त बीत जाता है। कुछ और महीने बीत जाते हैं और एक दिन सीमा अपने मायके में फ़ोन करती है। माँ कैसी हो आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ बेटा, तू बता, तेरी तबीयत तो ठीक है ना? और डॉक्टर को दिखाया कि नहीं?
सब कुछ ठीक है माँ, लेकिन मेरे ससुराल वाले कहते हैं कि मैं अपने मायके से दहेज में कुछ नहीं लेकर आई और इसीलिए किसी सस्ते से डॉक्टर से मेरा इलाज करा रहे हैं।
ये तो बहुत गलत बात है। एक हमें देखो, उनकी बेटे का महंगे से महंगे डॉक्टर के पास इलाज करवा रहे हैं। भले ही हमारे पास पैसा नहीं है, लेकिन फिर भी।
मेरी तो किस्मत ही खराब हो गई माँ। इस घर की बेटी को आप कितना अच्छे से रखती हैं और आपकी बेटी को इस घर में कैसे रखा जा रहा है।
अगले दिन सुबह के वक्त। देवेश बेटा, बहू का इलाज कौन से डॉक्टर से चल रहा है?
माँ, वो एक प्राइवेट कंपनी की जो डॉक्टर है ना, बहुत बड़ी और अच्छी डॉक्टर है, काफ़ी महंगी भी है।
देख बेटा, अब बहुत हो गया, डॉक्टर को दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अरे थोड़ी बहुत तकलीफ तो सबको होती है, होने दो।
ये आप क्या कह रहे हैं मम्मी जी? आप जानती हैं ना मेरी प्रेगनेंसी कितनी कॉम्प्लिकेटेड है, कितनी प्रॉब्लम है मुझे। ज़रा सा भी कुछ हो गया तो?
अरे कुछ नहीं होगा बेटा, और मैं तो कहती हूँ तुम घर का काम भी अब संभाल लो। एक महीना आराम कर लिया बहुत है। हमारे पास इतने पैसे नहीं कि तुम्हारा महंगे डॉक्टर से इलाज करवाया जाए।
लेकिन मम्मी जी, अचानक से आपको क्या हो गया? जो बच्चा आएगा वो आपका ही पोता या पोती होगा, अगर अच्छे से इलाज नहीं मिला तो?
अरे सब कहने की बात है, देखो हमारे पास इतने पैसे नहीं है।
हाँ रूपाली, वैसे मम्मी ठीक ही कह रही हैं।
तुम्हारे इलाज में बहुत खर्चा हो जाता है।
अगर पैसों की बात है तो मैं अपने मायके से लेकर आ जाऊंगी। देवेश, इस तरह किसी भी छोटे मोटे डॉक्टर से मेरा इलाज करवाकर मैं अपनी जान का खतरा नहीं मोल ले सकती।
हम्म, तुम मेरी बीवी हो, क्या सही है क्या गलत मुझे अच्छी तरह पता है। अब जो जैसा है वैसा ही रहेगा, कहीं किसी महंगे डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है।
देखते ही देखते कुछ महीने और बीत जाते हैं और अपने बच्चों को जन्म देने के लिए रूपाली और सीमा अपने अपने मायके आती हैं। दोनों ही परिवार वाले अपनी बेटियों की हालत देखकर बेहद परेशान हो जाते हैं। रूपाली और सीमा बहुत ही कमज़ोर लग रही थी और साथ में परेशान भी। ये देखकर घनश्याम को अपने दोस्त कैलाश पर गुस्सा आ जाता और वो अपने परिवार के साथ कैलाश के घर मिलने के लिए जाता है।
कैलाश, मैंने तुझे बचपन का दोस्त समझकर अपनी बेटी की शादी तेरे घर में की थी, लेकिन तूने मेरी बेटी के साथ क्या किया?
हाँ भाई साहब, हमारी बेटी को हमने इतने लाड प्यार से पाल पोस कर बड़ा किया, पर देखिए ना क्या हालत हो गई है उसकी। लगता है हमारे परिवार से कोई बहुत बड़ी गलती हो गई। हम तो बहू का अच्छे से ख्याल रखते हैं, फिर आपको इतनी शिकायत कैसे? माफ़ करना घनश्याम, मैं तेरे बेटे का ख्याल नहीं रख पाया।
कोई ज़रूरत नहीं है उनसे माफ़ी मांगने की। आपकी बेटी सीमा को इन लोगों ने दहेज के लिए कितना परेशान किया है, आपको इस बात का ज़रा भी ख्याल है?
ये तुम क्या कह रही हो रुक्मिणी? ये लोग हमारी बेटी को दहेज के लिए क्यों परेशान करेंगे? अरे इनके पास पैसों की क्या कमी है?
भाभी, आपको कोई गलतफहमी हुई है। भगवान की दया से रुपया पैसों की कोई कमी नहीं है मेरे पास। फिर मैं क्यों अपनी बहू सीमा को दहेज के लिए परेशान करूंगा? अरे भाई साहब, बहुत सारी चीजें आपकी नजरों के सामने आई भी नहीं। जरा अपनी पत्नी दीपा से ही पूछिए, सास होने के नाते उन्होंने मेरी बेटी सीमा के साथ कैसा व्यवहार किया है। और आपका बेटा वो भी कुछ कम नहीं है।
लेकिन तुमने मुझे इस बारे में बताया क्यों नहीं? अगर हमारी बेटी के साथ उस परिवार में गलत हुआ है तो हमें बात करनी चाहिए थी। इसमें बात करने वाली क्या बात थी? जो इन्होंने मेरी बहन के साथ किया वही मैंने इनकी बेटी के साथ किया। ये लोग मेरी बहन का इलाज एक सस्ते से डॉक्टर से करवा रहे थे, जिसका नतीजा आपकी आंखों के सामने है। और वही व्यवहार मैंने इनकी बेटी के साथ किया तो इन्हें गुस्सा आ गया।
देखो कैलाश, मुझे लगता है हमारी लापरवाही के चलते हमारे बच्चों के साथ ऐसा बहुत कुछ हुआ है जिसकी हमें खबर ही नहीं थी। लेकिन भाभी और दीपा, मैं आप दोनों से कहना चाहता हूं कि आप लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए। तो क्या करती मैं भाई साहब? अरे नहीं था हमारे पास दहेज देने को, हर त्योहार पर देने के लिए महंगे तोहफे नहीं थे, तो क्या आपकी पत्नी मेरी बेटी को इसी तरह परेशान करती रहती?
रुक्मिणी बहन, आपकी बातें सुनकर मुझे एहसास हो रहा है कि मैंने गलती कर दी। आप सही कहती हैं, जब मेरी बेटी के साथ ये सब हुआ तब मुझे इस बात का एहसास हुआ। मुझे माफ़ कर दीजिए।
खैर जो हुआ सो हुआ। अब हम सब की भलाई इसी में है कि हम सब अपनी गलती को सुधारें और इस घर में आने वाले बच्चों की सेहत पर ध्यान दें।
कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि हमारे परिवारों के बीच भी दहेज का मामला आ सकता है, और इसीलिए तो अपनी बेटी की शादी तुम्हारे घर में की थी। लेकिन मेरी पत्नी की जरा सी गलती ने रिश्तों में इतनी बड़ी दरार डाल दी।
नहीं भाई, गलती हमसे भी हुई है। मेरी पत्नी को भी इस बारे में बात करनी चाहिए थी, ना कि इस बात का बदला तुम्हारी बेटी से लेना चाहिए था।
उसके बाद दोनों परिवार आपस में मिलकर बातचीत करते हैं और इस मामले को यहीं पर ख़त्म करके फिर से एक नए सिरे से शुरुआत करते हैं। दोनों ही परिवारों को इस बात का एहसास हो गया था कि दहेज जैसी चीज़ को लेकर उन्हें आपस के रिश्तों को ख़त्म नहीं करना चाहिए।